Hello everyone, welcome back to the channel education arena पे आप सभी का स्वागत है। और जो हमारा इमेज segmentation जो लेक्चर चल रहा है उसी के अंदर हमारा एक और टॉपिक है जो कि है हमारा thresholding. ओके, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि thresholding होता क्या है। तो thresholding एक ऐसा वर्ड है जो आपको डिफाइन करेगा इमेजेस में जो डिफरेंसेस होते हैं, ठीक है, जो भी आपका ऑब्जेक्ट अलग हो जाता है तो उसका जो थ्रेशोल्ड वैल्यू रहेगी वो अलग रहेगी। अगर आपका जो बैकग्राउंड रहेगा, बैकग्राउंड की थ्रेशोल्ड वैल्यू अलग रहेगी, तो एक अलग इमेज रहेगा, ठीक है। तो इमेजेस को ही थोड़ा जो ऑब्जेक्ट रहेगा आपका वो थोड़ा सा ब्राइटर रहेगा, जो आपका बैकग्राउंड रहेगा वो थोड़ा डार्क रहेगा, अदरवाइज उसका अपोजिट हो जाएगा, ठीक है। तो उस चीज़ को हम लोग कहते हैं thresholding. तो जैसे भी अभी यहाँ पे अगर आपको इमेज दिख रहा है तो I hope so आपको यहाँ पे शेडो तो नहीं दिख रहा है, बट एक हिसाब से अगर मैं डिफाइन कर सकूँ, जैसे कि मेरा हाथ है तो ये मेरा एक ऑब्जेक्ट है और जो पीछे जो है ये पेज है, ठीक है। तो पेज पे कुछ तो भी लिखा हुआ है, तो ये जो है ये मेरा ऑब्जेक्ट है और जो पीछे जो है ये एक पेज है। तो आप लोग यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं कि ये जो इसका थ्रेशोल्ड वैल्यू अलग है और जो पीछे जो मेरा पेज है इसकी थ्रेशोल्ड वैल्यू अलग है। तो इसके लिए हम लोग क्या, तो उसको ऐसे हम लोग क्या डिफाइन कर सकते हैं कि हमारे पास एक दो अलग अलग इमेज है, एक हमारा ये ऑब्जेक्ट अलग है और जो एक बैकग्राउंड है बैकग्राउंड अलग है। तो ये सिंपल आपका होता है thresholding, ठीक है। तो thresholding plays a very important role in segmentation. तो segmentation में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो segmentation हम लोग उसी के हिसाब से देख पाते हैं। segmentation हम लोग करते क्या थे, हम लोग इमेजेस को सेपरेट सेपरेट कर देते थे और उसके ऊपर ऑपरेशंस लगाते थे ताकि उस इमेज को और ब्राइटर बनाया जा सके, उसकी जो की फीचर्स जो उसके अंदर कुछ इंफॉर्मेशंस जो हैं वो इंफॉर्मेशंस हम लोग ले चुके ले सके, उसके लिए हम लोग क्या करते थे, segmentation करते थे, ठीक है। उसके बाद this makes a difference between the object and the background of the image. जो भी आपका इमेज रहेगा, इमेज के अंदर आपका ऑब्जेक्ट क्या है, क्या आपके की फीचर्स हैं और क्या बैकग्राउंड है जो हमें छोड़ देना है। अगर बैकग्राउंड भी अगर आपको चाहिए, अगर image totally high highly contrast और अच्छा खासा अगर चाहिए तो वहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, हमको बैकग्राउंड भी चाहिए, साथ में जो ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट हमको डिफाइन होना चाहिए हमारा ऑब्जेक्ट क्या है, तो एक चीज़ हो जाता है। तो देखिए थ्रेशोल्ड में भी डिफाइंड एज, तो उसको दो तरीके से हम लोग डिफाइन कर सकते हैं। तो कौन कौन सा होता है, पहला जो है आपका वो है आपका single level thresholding और जो दूसरा है वो है हमारा multi level thresholding. तो सिंपल आप लोग नाम से ही पता कर सकते हैं कि सिंगल लेवल में क्या रहेगा, एक सिंगल लेवल रहेगा, एक हमारा सिंगल ऑब्जेक्ट रहेगा और एक बैकग्राउंड रहेगा। तो वो एक हो जाएगा हमारा single level thresholding. और मल्टी लेवल में क्या होगा, मतलब हमारे जो थ्रेशोल्ड की जो वैल्यू रहेगी वो एक दो, मतलब एक से ज़्यादा रहेगा, तो वहाँ पे हम लोग क्या बोल सकते हैं, वो लेवल multi level thresholding हो जाएगी, ठीक है। तो हम लोग सिंपली देख लेते हैं पहला वाला। तो हमारा single level thresholding क्या होता है। Suppose that an image f of x has a light object on a on a dark background. अगर हमारा एक इमेज हमने लिया है suppose f of x y, तो उसका मैं आपको एक दिखा देता हूँ कि वो इमेज हमारा किस तरीके का है, ठीक है। तो जैसे ये हमारे पास, ये हमारे सामने ये हमारा इमेज है, ओके, तो ये हमारा इमेज है। आई होप सो आप लोगों को क्लियर होगा। अगर क्लियर नहीं है तो भी टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं इसका जो पीडीएफ है, पीडीएफ मैं आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में डाल दूंगा, तो वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। तो बस आप लोग समझ लीजिए कि एक्चुअली होता क्या है। तो आप लोग देखेंगे जो हमारा एफ ऑफ एक्स वाई और ये हमारा थ्रेशोल्ड है, ठीक है। यहाँ पे हमारा ये थ्रेशोल्ड टी दिख रहा है। तो जितना ये इसके क्लोजर रहेगा उतना हमारा जो इमेज रहता है वो डार्क होता है, और जितना हम लोग उससे दूर जाते हैं तो उसके हिसाब से क्या होता है, उधर का इमेज हमारा ब्राइटर होता है, ठीक है। तो इसमें क्या है, अभी हम लोग ये ये डिफाइन कर सकते हैं, अभी ये टोटली डार्क है, मतलब ये क्या रहेगा आपका बैकग्राउंड, और जो ये वाला जो आपको है ये थोड़ा सा दूर है, ठीक है, ओरिजिन से दूर है। दूर होने का मतलब क्या है, इसका जो ब्राइटनेस रहे, इसका ब्राइटनेस ज़्यादा रहेगा इसके अकॉर्डिंग। तो ये हमारा एक ऑब्जेक्ट हो जाएगा और ये हमारा एक बैकग्राउंड हो जाएगा। One group near to the zero point of the histogram showing dark background and one group near to the maximum point of the histogram showing light object, ठीक है। जो फार अवे है वो हमारा लाइट ऑब्जेक्ट है और जो उसके एकदम पास है वो क्या है हमारा बैकग्राउंड, ठीक है। तो हम लोग उसको इस तरीके से भी दिखा सकते हैं। इसको हम लोग कहते हैं single level thresholding, ठीक है। तो single level thresholding में हमने क्या किया, सिर्फ हमारे पास एक ही थ्रेशोल्ड की वैल्यू है, यानी टी आपको यहाँ पे दिख रहा है। तो इस टी के अकॉर्डिंग हमने बैकग्राउंड को अलग किया है और जो हमारा ऑब्जेक्ट है ऑब्जेक्ट को अलग किया है। मतलब यहाँ पे सिर्फ एक ही ऑब्जेक्ट है और एक ही बैकग्राउंड है, तो इसलिए हमने इसको टी के अकॉर्डिंग इसको डिफरेंट कर दिया है। तो thresholding का हमारा मोस्टली वही काम आता है कि ऑब्जेक्ट्स और जो बैकग्राउंड है उनको अलग अलग कर देना, ठीक है। तो यहाँ पे अभी आप लोग देखेंगे तो F of X Y greater than T, it is called object. तो जो भी ग्रेटर देन टी दिया है, मतलब टी ये इधर है और इससे बड़ा कौन सा है, इस साइड का उससे बड़ा रहेगा। तो ये जो है आपका, ये क्या है आपका ऑब्जेक्ट है, और जो उससे लेस रहेगा वो क्या रहेगा, it is called as background. तो ये जो इक्वेशन इधर लिखा हुआ है, जब भी एग्जाम में अगर क्वेश्चन आता है thresholding के ऊपर, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि प्लीज़ आप लोग ये जो दो इक्वेशन है और साथ में ये जो डायग्राम है आप लोग ये भी बनाएं और साथ में इक्वेशन भी लिखें, ठीक। उसके बाद क्या दिया है, this is called single level thresholding because we have separated information of an image by single threshold. तो यहाँ पे आपको टी, सिंगल टी दिख रहा है, मतलब इस टी से, इस सिंगल टी से हमने क्या किया है, जो भी हमारा इंफॉर्मेशन था उसको हमने सेपरेट किया है with single level thresholding से। तो इसको वजह से हम लोग उसको क्या कहते हैं, single level thresholding. तो चलिए अब हम लोग देख लेते हैं multi level thresholding क्या होता है। ओके, तो ये इमेज आपको क्लियर है, कोई डाउट नहीं है। Okay, now let us consider that three dominant modes characterized image histogram of two types of light objects. तो जैसे हम लोग इमेज में ही देख सकते हैं कि यहाँ पे अगर हम लोग अगर अच्छे से देखें तो यहाँ पे हमको टी वन दिख रहा है और टी टू दिख रहा है, मतलब यहाँ पे दो थ्रेशोल्ड वैल्यू है। मतलब अगर जब भी आपका एक से ज़्यादा अगर कोई कहीं पे भी अगर थ्रेशोल्ड की वैल्यू आ जाती है, मतलब वो क्या रहेगा आपका multi level thresholding रहेगा, ठीक। तो यहाँ पे हमारे पास दो तरीके के थ्रेशोल्ड वैल्यू है, टी वन और टी टू। और ओरिजिन के पास कौन सा है हमारा बैकग्राउंड। बैकग्राउंड हमारा, हमारा हमेशा कहाँ पे रहता है, ओरिजिन के पास होता है। क्यों ओरिजिन के पास होता है? बिकॉज वो डार्कर होता है। तो जो भी आपके ऑब्जेक्ट्स या फिर जो भी आपका इमेज में जो भी आपको ग्रे लेवल मिल जाते हैं जो ओरिजिन के पास होते हैं, तो वो डिफाइन करता है कि वो बैकग्राउंड है। और जो उससे थोड़ा सा दूर रहता है, थोड़ा सा फार अवे होता है, तो उसका जो ब्राइटनेस रहता है वो ब्राइटनेस ज़्यादा होता है, यानी वो क्या दिखाता है कि ये कुछ तरीके का ऑब्जेक्ट है उसको डिफाइन करने के लिए, ठीक। तो ये होता है हमारा multi level thresholding, ओके। तो हमने ये दो thresholding देख ली। अब इसके आगे हम लोग और देख लेते हैं, अभी उसके भी टाइप्स होते हैं, ओके, टाइप्स ऑफ thresholding. तो हमारे पास टोटल कितने टाइप्स के thresholding होते हैं? तो हमारे पास टोटल तीन टाइप के thresholding होते हैं। अगर क्वेश्चन पेपर में अगर पूछ लेता है कि thresholding, तो thresholding में आपको सबसे पहले क्या बताना है, single level thresholding बताना है। उसके बाद आपको multi level thresholding बताना है। और उसके बाद अगर टाइप्स अगर पूछ लेते हैं, टाइप्स ऑफ thresholding कौन कौन से हैं, तो उसमें आपको बताना है ग्लोबल thresholding होता है, लोकल thresholding होता है और एडेप्टिव thresholding होता है। तो ग्लोबल thresholding का क्या है, if thresholding T H, okay, तो thresholding होता है उसका शॉर्टकट क्या है, शॉर्ट फॉर्म क्या है आपका, T H, depends upon only the grey level of an image. अगर सिर्फ grey level of an image पे ही अगर डिपेंडेंट है तो उसको हम लोग कहते हैं ग्लोबल thresholding. और ग्लोबल thresholding जो होता है ये पूरे के पूरे एक इमेज पे लग जाएगा, ठीक है। ग्लोबल का मतलब क्या है, यानी पूरा का पूरा, तो पूरे के पूरे इमेज पे हमको कुछ thresholding परफॉर्म करना है, उसका ब्राइटनेस ज़्यादा कर देना है या फिर थोड़ा कम कर देना है, ठीक। तो वो उसको हम लोग कहते हैं ग्लोबल thresholding. मतलब वो पूरे पूरे इमेज के ऊपर वो जो ग्रुप रहेगा, ग्रुप, ग्रुप ऑफ पिक्सल्स रहेंगे, उस पूरे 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 ग्रुप ऑफ पिक्सल्स से हम लोग क्या करने वाले हैं, thresholding अप्लाई करेंगे। एक तो उसकी ब्राइटनेस बढ़ाएंगे या फिर उसकी ब्राइटनेस को घटाएंगे ताकि हमको इमेज क्लियरली दिख सके। उसके बाद आता है आपका लोकल thresholding. तो लोकल thresholding में क्या होता है, if thresholding T S depends upon the grey level of an image and some local properties also. अगर कुछ लोकल प्रॉपर्टीज के ऊपर भी अगर हमारा thresholding डिपेंड कर जाता है तो हम लोग कहते हैं उसे लोकल thresholding. तो लोकल thresholding में आपका किस तरीके का हो सकता है, सपोज ग्लोबली, वो ग्लोबली पूरा हो रहा नहीं है, मतलब कहाँ कहीं कहीं पे हमारा जो इमेजेस है कहीं पे डार्क है, कहीं पे फेंट है, तो वहाँ पे हम लोग टोटल अगर उस पर पूरा पूरा अगर इमेज पे अगर thresholding नहीं लगा पाते तो हम लोग क्या करते हैं, सिंपली लोकल thresholding का यूज़ करते हैं। तो इसमें कुछ ऐसे पिक्सल्स होते हैं जहाँ पे हम लोग ग्लोबली यूज़ नहीं कर सकते हैं, तो वहाँ पे हम लोग क्या यूज़ करते हैं, लोकल thresholding. तो जहाँ पे रिक्वायर है वहाँ पे हम लोग उसका thresholding करेंगे, ठीक। तो ये क्या होता है, लोकल में आपको पहले ग्रे लेवल पे ही होता है ये भी काम, बट वो दोनों का मिक्सचर होता है, ग्लोबल भी रहेगा और लोकल प्रॉपर्टीज, मतलब कहीं पे अगर आपको थ्रेशोल्ड की वैल्यू घटानी है फिर बढ़ानी है तो वहाँ पे हम लोग लोकल प्रॉपर्टीज का यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आता है हमारा एडेप्टिव thresholding. तो इसमें क्या होता है ना, अगर आपको पर्टिकुलरली कोई एक इमेज है और किसी एक पर्टिकुलर एक इमेज के किसी एक पिक्सल पे अगर आपको कुछ चेंजेस करना है, अगर वहाँ का अगर थ्रेशोल्ड बढ़ाना है तो वहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं एडेप्टिव थ्रेशोल्ड, ठीक है। किसी एक पिक्सल की वैल्यू अगर बढ़ानी है फिर घटानी है तो वहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं adaptive thresholding. When thresholding depends upon grey level, local properties and spatial coordinate, position of pixel of pixels, this is called dynamic thresholding. मतलब डायनामिक क्यों बोला गया है कि हम लोग किसी भी एक पर्टिकुलर पिक्सल के वैल्यू पे हम लोग उस पिक्सल के वैल्यू का जो thresholding है उसको बढ़ा सकते हैं या फिर घटा सकते हैं, तो उसको हम लोग कहते हैं एडेप्टिव thresholding. ओके, तो आई होप सो आप लोगों को thresholding क्या होता है सेगमेंटेशन में वो समझ में आया होगा। जो मैंने आपको टू टाइप्स बताए थे उसके कौन कौन से, सिंगल लेवल और multi level thresholding, वो आपको क्लियर हो गया होगा। और टाइप्स कौन कौन से thresholding के, तो ये जो तीन टाइप्स होते हैं तो ये तीन टाइप्स आपको लिखना है। अ, मैं रिकमेंड करूंगा कि आप लोग इतना लिखें, बिकॉज ये भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट। तो आई होप सो आप लोगों का जो भी डाउट होगा वो क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले video में, अ, तब तक के लिए thank you, take care, have a nice day and bye bye.